हेलो दोस्तों, वेलकम बैक। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना क्लास। आज की क्लास में हम सब जो है कि टेंथ क्लास का जो है केमिस्ट्री जो पढ़ रहे थे उसको आगे कंटिन्यू करेंगे। और आज का जो है हमारा अभिक्रिया है ऑक्सीकरण अभिक्रिया और अवकरण अभिक्रिया। तो इससे पहले की वीडियो में हम सब जो है जाने थे वियोजन अभिक्रिया, संयोजन अभिक्रिया, विस्थापन अभिक्रिया, उभय विस्थापन अभिक्रिया। और ये जो होगा हमारा वीडियो नंबर जो है class 10th का केमिस्ट्री का जो है छठा वीडियो होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसमें जो है हम सब जानेंगे ऑक्सीकरण अभिक्रिया और अवकरण अभिक्रिया के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये जो अभिक्रिया होगा हमारा, सबसे पहला अभिक्रिया जो था वो संयोजन अभिक्रिया था, दूसरा जो अभिक्रिया था वो वियोजन अभिक्रिया था। तो संयोजन अभिक्रिया में क्या होता है कि कोई दो, दो या दो से अधिक पदार्थ जुड़ के एक ही नया पदार्थ बनाता है तो उसको संयोजन अभिक्रिया बोलते हैं। वियोजन में जो है एक बड़ा प-, पदार्थ जो है टूट के जो है दो या दो से अधिक पदार्थों में विभक्त हो जाता है, अलग हो जाता है, तो उसको वियोजन बोलते हैं। उसके बाद जो है विस्थापन अभिक्रिया में क्या होता है कि कोई एक तत्व जो है किसी दूसरे त-, पदार्थ में उपस्थित तत्व को विस्थापित कर देता है। तो जिसका पैटर्न जो है ये कुछ इस प्रकार होता है कि ए है कोई तत्व और कन्फर्म है कि ये धातु ही होगा, और बी सी कोई यौगिक है, तो इसमें क्या करेगा कि बी को जो है विस्थापित कर देगा और इससे बन जाएगा ए सी, तो ये कोई तत्व बना लेगा, यहाँ पर यौगिक बना लिया। फिर द्विविस्थापन को ही जो है उभय विस्थापन कहा जाता है, डबल डिस्प्लेसमेंट और सिंगल डिस्प्लेसमेंट जो है विस्थापन हुआ। तो डबल डिस्प्लेसमेंट में क्या होता है कि दो यौगिक जो है आपस में अभिक्रिया करते हैं, ए बी और बी सी अभिक्रिया करके जो है बी डी, ए बी और सी डी अभिक्रिया करके जो है क्या बनाता है, तो ए जो है अभिक्रिया कर लेता है डी के साथ, तो ए डी, और उसके बाद जो है सी अभिक्रिया करता है बी के साथ, तो सी बी। तो ये जो है याद रखने का पैटर्न है। आज हम सब जो है ऑक्सीकरण अवकरण अभिक्रिया के बारे में जानेंगे। जो हमारा अभिक्रिया ये पांचवा अभिक्रिया है ऑक्सीकरण। तो ऑक्सीकरण अभिक्रिया, ऑक्सीकरण को जो है कहा जाता है उपचयन। ध्यान से इसको देखिएगा कि ऑक्सीकरण का ही नाम है उपचयन, इसको बोलते हैं Oxidation, Oxidation reaction. तो ये रहा ऑक्सीकरण अभिक्रिया। अब ऑक्सीकरण अभिक्रिया में क्या होता है कि नाम से स्पष्ट है कि ये जो है ऑक्स-, इसमें ऑक्सीजन जुटेगा, वह अभिक्रिया जिसमें ऑक्सीजन जुट रहा होगा तो उसको हम अभि ऑक्सीकरण अभिक्रिया बोलेंगे या उपचयन अभिक्रिया बोलते हैं। यानी कोई भी अभिक्रिया में अगर ऑक्सीकरण कहीं भी जुट रहा तो उसको ऑक्सीकरण अभिक्रिया बोलेंगे। साथ में इसमें क्या होता है कि ऑक्सीजन जुटे या हाइड्रोजन जो है निकले, हाइड्रोजन का ह्रास हो या ऑक्सीजन का योग हो, तो इसको अगर लिखेंगे तो लैंग्वेज जैसे तो आपको दिख रहा होगा कि इसमें ऑक्सीजन का योग होता है, ऑक्सीजन का योग होगा, और नहीं तो हो सकता है कि हाइड्रोजन का वियोग हो, वियोग मतलब निकले, हट जाए, तो या तो ऑक्सीजन का योग हो, जुट जाए, ऑक्सीजन का वृद्धि हो, इसी को वृद्धि भी बोल सकते हैं, और नहीं तो हाइड्रोजन का ह्रास हो या हाइड्रोजन का वियोग हो, तो इस अभिक्रिया को जो है ऑक्सीकरण अभिक्रिया बोलते हैं, जिसमें ऑक्सीजन जुटे हाइड्रोजन निकले। अब जैसे देखते हैं कि कार्बन हुआ या कॉपर ले लेते हैं, कॉपर है, इसमें ऑक्सीजन जोड़ लेते हैं तो इससे क्या बनता है, कॉपर ऑक्साइड बनता है। तो यहाँ पर ये कौन सी अभिक्रिया है, ऑक्सीकरण अभिक्रिया हुआ है। इसमें ऑक्सीकरण किसका हो रहा है, कॉपर का ऑक्सीकरण हो रहा है, और जिसका ऑक्सीकरण होता है उसको ऑक्सीडेंट पदार्थ बोलते हैं। तो यहाँ पर ऑक्सीडेंट ये हो गया, कॉपर का जो है ऑक्सीडेंट हो रहा है, ऑक्सीकरण हो रहा है। फिर अगर देखते हैं सल्फर है, सल्फर में ऑक्सीजन जुट रहा है तो इससे बन रहा है एस ओ टू, तो यहाँ ये ऑक्सीकरण हो रहा है, तो ये ऑक्सीकरण अभिक्रिया है। अब पहले हम सब जाने थे संयोजन, वियोजन, विस्थापन, प्रतिस्थापन, उसी को द्विविस्थापन बोलते हैं। तो यहाँ पर अगर हम पूछेंगे कि ये अभिक्रिया संयोजन है या वियोजन है, तो संयोजन वियोजन में क्या है, तो संयोजन का मतलब होता है जोड़ना, तो जुट के एक नया पदार्थ, एक ही नया पदार्थ बनाएगा तो उसको संयोजन बोलेंगे। तो ये जो अभिक्रिया है ये संयोजन भी है। और यहाँ ऑक्सीकरण अवकरण की बात किया जाए और छठा अभिक्रिया होगा अवकरण, तो उसमें क्या होगा, अवकरण, ये जो है ऑक्सीकरण अवकरण में ऑक्सीकरण होगा, क्योंकि ऑक्सीजन जो है जुट रहा है, तो ये संयोजन भी है और ऑक्सीकरण भी है। और अगर लिखते हैं कि मैग्नीशियम है, इसकी अभिक्रिया ऑक्सीजन से कराते हैं तो यहाँ से मैग्नीशियम ऑक्साइड हो गया, तो ये ऑक्सीकरण अभिक्रिया का उदाहरण है। फिर अगर देखा जाए जो पेड़ पौधा जो है ग्लूकोज को जो तोड़ता है, नहीं हम सब जो है क्या करते हैं, ग्लूकोज है और इसकी सांस लेते हैं, ये ग्लूकोज है, सांस लिए तो इससे हम सब बनाते हैं जल बनाते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड बनाते हैं और ऊर्जा बनाते हैं। तो ये जो है पाचन क्रिया का जो है ये समीकरण होता है, तो ये भी जो है ऑक्सीकरण हो रहा है। तो हमारे शरीर में भी, हमारे शरीर में जो अभिक्रिया होती है जिसके दौरान भोजन का पाचन होता है, तो वो भी ऑक्सीकरण क्रिया के माध्यम से ही होती है। तो ये ऑक्सीकरण अभिक्रिया का उदाहरण है। और अगर ले उदाहरण तो लिख सकते हैं हम, कोई भी तत्व है, कोई भी धातु है तो उससे हम बना सकते हैं। जैसे एल्यूमिनियम हुआ, एल्यूमिनियम की अभिक्रिया ऑक्सीकरण से करते हैं ऑक्सीजन से, तो यहाँ पर A L two O three हो जाएगा, तो यहाँ भी ऑक्सीकरण हुआ है। तो ऑक्सीकरण अभिक्रिया कहाँ कहाँ होगा, जहाँ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन जुटेगा, जब भी ऑक्सीजन जुटेगा तो वहाँ पर ऑक्सीकरण अभिक्रिया हो जाएगा। और पूछा जाए कि इस ये अभिक्रिया में ऑक्सीकरण के, किसका हो रहा है, तो एल्यूमिनियम का, इसमें जो है ग्लूकोज का ऑक्सीकरण हो रहा है, मैग्नीशियम का इसमें हो रहा है, इसमें सल्फर का, इसमें कॉपर का। तो ये ऑक्सीकरण अभिक्रिया है कि ऑक्सीकरण अभिक्रिया में हाइड्रोजन का योग होता है, हाइड्रोजन जुट जाता है, और नहीं तो दूसरा शर्त ये है कि ओ सॉरी, ऑक्सीकरण अभिक्रिया में जो ऑक्सीजन का जुट योग होता है और नहीं तो हाइड्रोजन का वियोग होगा।
तो उसको ऑक्सीकरण अभिक्रिया बोलते हैं। ऑक्सीकरण का ही एक और नाम है उपचयन। तो ये दोनों जो है ऑप्शन में दिया जाएगा कि मतलब उपचयन अवकरण, कभी-कभी उपचयन दे दिया जाता है, कभी-कभी ऑक्सीकरण दे दिया जाता है। तो इसको जो है ध्यान में रखिएगा कि ऑक्सीकरण को ही कहा जाता है उपचयन। अब छठवां जो अभिक्रिया है वो अभिक्रिया है अवकरण अभिक्रिया। अवकरण को Reduction रिएक्शन बोलते हैं और इसका जो है एक और नाम है उसको बोलते हैं अपचयन। तो उसको हम देखेंगे। अभिक्रिया है तो यहाँ पर पांचवा जो अभिक्रिया था ऑक्सीकरण था, उपचयन, Oxidation रिएक्शन। तो इसमें क्या हुआ था, ऑक्सीकरण अभिक्रिया में जो है ऑक्सीजन का योग हुआ था और क्या हुआ था, हाइड्रोजन का वियोग हुआ था। और छठवां अभिक्रिया जो है वो है अवकरण अभिक्रिया। अवकरण को अपचयन कहते हैं, Reduction रिएक्शन। तो इसमें क्या होगा, अवकरण अ से है, ये दोनों जो है अ से नाम है, और ये अ याद रखिएगा, अवकरण अपचयन, और ये जो है ऑक्सीकरण है, ये उपचयन है। तो इसमें क्या होगा, उल्टा हो जाएगा, ऑक्सीजन का इसमें वियोग होगा, ऑक्सीजन का वियोग होगा और हाइड्रोजन का जो है योग होगा। ये दोनों अभिक्रिया एक दूसरे के विपरीत है। ऑक्सीकरण में क्या होगा, ऑक्सीजन जुटेगा, हाइड्रोजन निकलेगा, और अवकरण अभिक्रिया में जो है ऑक्सीकरण का क्या होगा, वियोग होगा, ऑक्सीकरण हटेगा और हाइड्रोजन जो है जुटेगा। अब इसका एग्जाम्पल अगर लिया जाए तो लिख सकते हैं कि हाइड्रोजन हुआ और ये सल्फर हुआ, तो इससे क्या बनेगा, दो, इसका वैलेंसी जो है सल्फर का दो है तो हाइड्रोजन के पास आ जाएगा, हाइड्रोजन का एक है तो एच टू एस बनेगा और इसको संतुलित कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि ऑक्सी हाइड्रोजन जो है जुट रहा है, तो यहाँ अवकरण अभिक्रिया। फिर लिख सकते हैं कि H two C L two, तो इससे क्या बनेगा, एच सी एल, दोनों का वैलेंसी एक है, तो इसको ऐसे तो संतुलित आप कर सकते हैं। तो ये सं, तो यहाँ ऑक्सीजन हाइड्रोजन का योग हो रहा है। फिर लिख सकते हैं कि H two plus F two, तो यहाँ पर एच एफ दोनों का वैलेंस एक होता है। तो ये जो अभिक्रिया है अवकरण अभिक्रिया होगी, और इसी को उपचयन अपचयन अभिक्रिया बोलते हैं। तो ये समझ में आ रहा होगा। आगे हम सब देखते हैं कि ऑक्सीकरण अवकरण, कभी-कभी क्या होता है कि कोई ऐसा अभिक्रिया है कि उसमें ऑक्सीकरण भी होता है, ऑक्सीजन भी जुटता है, हाइड्रोजन भी जुटता है। जैसे अगर देखें अभी ये हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, तो इससे क्या बनता है, जल बनता है, एच टू ओ। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि हाइड्रोजन भी ऑक्सीजन में जुट रहा है, ऑक्सीजन भी हाइड्रोजन जुट रहा है, यानी यहाँ दोनों अभिक्रिया एक साथ हो रहा है। तो जब ऑक्सीकरण अवकरण दोनों अभिक्रिया एक साथ हो तो उस अभिक्रिया को हम बोलते हैं, एक नया अभिक्रिया हो गया, उसको बोलते हैं रेडॉक्स अभिक्रिया। इसको रेडॉक्स अभिक्रिया कहा जाता है, रेडॉक्स। जब ऑक्सीकरण और अवकरण दोनों अभिक्रिया एक साथ हो तो उसको रेडॉक्स अभिक्रिया बोलते हैं। तो ये रेडॉक्स अभिक्रिया का उदाहरण है। और लिख सकते हैं रेडॉक्स अभिक्रिया में जैसे कॉपर ऑक्साइड है, इसमें हम जोड़ देते हैं हाइड्रोजन को, तो यहाँ से क्या है कि बन जाता है कॉपर बाहर निकल जाएगा और ये जो है जल बन गया, इससे जल बन जाता है और ये कॉपर निकल गया। तो यहाँ जो अभिक्रिया हुआ, हाइड्रोजन ऑक्सीजन में जुट रहा है यहाँ पर, और हाइड्रोजन ऑक्सीजन में, ऑक्सीजन हाइड्रोजन में जुट रहा है, तो ये जो अभिक्रिया है रेडॉक्स अभिक्रिया का उदाहरण है। तो इसको लिख सकते हैं कि रेडॉक्स अभिक्रिया है। तो ये हमारा रहा पाँच छः सातवां अभिक्रिया, रेडॉक्स अभिक्रिया। तो ऑक्सीकरण अब अवकरण अभिक्रिया जब दोनों एक साथ होती है तो उसको जो है रेडॉक्स अभिक्रिया बोलते हैं। और ऑक्सीकरण में क्या होता है कि ऑक्सीजन का योग होता है, हाइड्रोजन का वियोग हो जाता है। अवकरण में क्या हो जाता है, हाइड्रोजन का योग होता है, ऑक्सीकरण ऑक्सीजन का वियोग हो जाता है। और जब ऑक्सीकरण भी अभिक्रिया और अवकरण अभिक्रिया दोनों एक साथ होती है तो उसी को जो है रेडॉक्स अभिक्रिया बोलते हैं। तो ये तीन अभिक्रिया जो है क्लियर हुआ। अब दूसरे एंगल से अगर हम देखेंगे कि क्या ये जो है शुरू से अगर हम पूछेंगे कि संयोजन वियोजन में से क्या ये संयोजन वियोजन में से कौन सी अभिक्रिया, तो देख लेंगे कि एक ही पदार्थ बन रहा है इधर, तो संयोजन है, तो ये भी संयोजन, ये भी संयोजन, ये भी संयोजन, और ये क्या संयोजन अभिक्रिया है। तो इसमें जो है देखेंगे कि संयोजन है या नहीं। यहाँ कॉपर अभी कॉपर जो है अभिक्रिया के लिए था ऑक्सीजन के साथ, और ये हाइड्रोजन जो है क्या किया कि कॉपर को हटा दिया, हाइड्रोजन कॉपर को हटा दिया। क्यों हटा दिया? क्योंकि वहाँ पर देखिएगा कि कनक मांगे एल जी फिर लेड है सिल्वर है, कनक मांगे एल जी फिर लेड है कॉपर है सिल्वर गोल्ड। तो यहाँ पर कनक मांगे एल जी फिर लेड है कॉपर है सिल्वर गोल्ड। तो इसमें जो है कॉपर यहाँ है, हाइड्रोजन यहाँ है, हाइड्रो कॉपर से ज़्यादा पावरफुल है हाइड्रोजन, तो जिसके कारण कॉपर को ये हटा दिया है, कॉपर चला आया है इधर, और ये अभिक्रिया कर लिया हाइड्रोजन ऑक्सीजन के साथ। तो ये हम ऑक्सीकरण यहाँ पर संयोजन वियोजन में से तो ये अभिक्रिया नहीं हुआ, लेकिन विस्थापन द्विविस्थापन में कौन सी अभिक्रिया, तो विस्थापन अभिक्रिया। तो एक अभिक्रिया जो है और दो तीन अभिक्रिया हो, हो सकता है। जैसे अगर हम पूछें कि अब पाँच जो है धनात्मक है या ऋणात्मक, तो धनात्मक ऋणात्मक में धनात्मक, सम विषम में जो है विषम, भाज्य भाज्य में जो है अभाज्य, परिमेय अपरिमेय में जो है परिमेय। तो एक ही संख्या है और बहुत सारा जो है मतलब इसमें वैरायटी के हिसाब से, टाइप के हिसाब से जो है हम बांट सकते हैं। तो ये नहीं कि ये अभिक्रिया अगर है तो हम बोलेंगे कि ऑक्सीकरण अवकरण, हाँ ऑप्शन में अगर जोड़ है ये अभिक्रिया पूछे और ऑप्शन दे दे संयोजन वियोजन में से, तो संयोजन हो गया। इसी में ऑप्शन दे दिया जाए कि ऑक्सीकरण अवकरण, तो यहाँ पर देख रहे हैं कि हाइड्रोजन जुटेगा तो अवकरण अभिक्रिया हो जाएगा, ऑक्सीजन जुटता तो ऑक्सीकरण अभिक्रिया हो जाता, ऑक्सीजन जुटता तो जब दोनों एक साथ होगा, ऑक्सीकरण भी होगा अवकरण भी होगा, तो उसी को रेडॉक्स अभिक्रिया बोलते हैं। तो यहाँ तक जो है टोटल सात अभिक्रिया जो है क्लियर हो गया होगा। सबसे पहला है संयोजन, वियोजन, विस्थापन, द्विविस्थापन। विस्थापन को जो है कहा जाता है एकल विस्थापन, और द्विविस्थापन को हम बोल सकते बोलते हैं उभय विस्थापन, या फिर उसी को प्रतिस्थापन बोलते हैं। उसके बाद ऑक्सीकरण अभिक्रिया, उसी को उपचयन कहा जाता है, अवकरण अभिक्रिया या फिर अपचयन अभिक्रिया। उसके बाद जब अवकरण और अब अपचयन अभिक्रिया दोनों एक साथ होता है तो उसी को बोलते हैं रिडॉक्स अभिक्रिया। और इसके अलावा जो है पांच अभिक्रिया और बच चुका है, जिसमें से ऊष्माक्षेपी है, ऊष्माशोषी है, प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया है, उदासीनीकरण अभिक्रिया है और अवक्षेपण अभिक्रिया है। तो ये पांच अभिक्रिया जो है नेक्स्ट वीडियो में कवर हो जाएगा। तो तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।